Hello guys, welcome back to Tip Concept. और आज हम लोग देखने वाले हैं साइबर सिक्योरिटी का एक नया टॉपिक, वो है Spyware. Spyware आपको RGPV का अगर मैं सिलेबस देखूं, RGPV के सिलेबस में यूनिट 5 में आपको एक टॉपिक दिखता है Spyware. Spyware पे ज्यादा क्वेश्चन नहीं है, इसलिए ये बहुत शॉर्ट वीडियो होने वाली है। एक क्वेश्चन बस रिपीट हुआ था, वो भी एज अ शॉर्ट नोट के फॉर्म में आना होगा तो आएगा Spyware. Spyware क्या होता है, नाम से आपको पता चल रहा होगा, Spyware में स्पाई है। स्पाई का मतलब होता है जासूसी, जासूसी, ठीक है। तो अगर मैं Spyware की डेफिनेशन लिखूं तो क्या होगी वो, देखो, it is a malicious software that collects information from a device without users consent and send it to third party. इसका क्या मतलब हो गया, पहला तो ये एक मेलिशियस सॉफ्टवेयर है, यानी इसकी इंटेंशन अच्छा नहीं होगा। ऑब्वियसली जासूसी करना किसी की अच्छी बात नहीं होती, और जासूसी करना यानी जो भी यूजर है, जिस यूजर का डिवाइस है, यूजर का कभी परमिशन नहीं होगी सॉफ्टवेयर को, ये बिना परमिशन के यूजर का डेटा उस डिवाइस से उठा रहा होगा और किसे भेज रहा होगा, किसी थर्ड पार्टी को, चाहे वो हैकर हो जाए चाहे कोई भी हो जाए, उस थर्ड पार्टी को वो भेज रहा होगा। अब Spyware, आपने ये नाम तो समझ में आ गया कि Spyware है क्या। Spyware में कई सारे एग्जाम्पल्स हैं। अब एग्जाम्पल्स कई आपने सुने भी होंगे। एक होता है ट्रोजन हॉर्स, इस सीरीज में हम लोग बाद में अलग से कवर भी करेंगे, बट आपने पहले भी पढ़ा होगा ट्रोजन हॉर्स क्या है। ट्रोजन हॉर्स की खासियत ही यही होती है कि ये आपके डिवाइस में साइलेंटली इंस्टॉल हो जाता है किसी सॉफ्टवेयर या किसी भी फाइल में अटैच होके, और ये कुछ नहीं आपके उसमें बोलते हैं ना कोई डिलीशन या ये सारी चीजें परफॉर्म नहीं कर रहा, ये आपकी सारी एक्टिविटी पे नजर रखता है और आपके जो भी थर्ड पार्टी जिसने इंस्टॉल करवाया होगा ये ट्रोजन हॉर्स आपके डिवाइस में, उसको इंफॉर्मेशन भेज देता है जो नेसेसिटी रहती है, ठीक है। तो ट्रोजन हॉर्स एक एग्जांपल हो जाता है। रेड शेल नाम से एक आता है, वो भी एक Spyware है। वो हर चीज जो आप टाइप कर रहे हो या फिर जो भी आप चीजें है ना किसी को सेंड कर रहे हो, वो सारी चीजें वो जासूसी है ना करता उस चीज की और भेजते जाता है as a record. System monitor करके भी एक आता है Spyware. सिस्टम मॉनिटर तो आपकी बोलते हैं ना एक एक की स्ट्रोक्स का भी ध्यान रखता है, जैसे मैंने रेड शेल के लिए बताया, वैसे ही सिस्टम मॉनिटर क्या है, आपके सिस्टम में कोई भी एक्टिविटी परफॉर्म की, आपने कौन कौन से ऐप इंस्टॉल किए हैं, हर चीज की इंफॉर्मेशन वो भेज रहा होगा। तो एक सिस्टम मॉनिटर करके भी हो गया। इसके अलावा हम लोग यूजुअली ट्रैकिंग कुकीज को भी Spyware में इंक्लूड कर देते हैं। ट्रैकिंग कुकीज क्या होती है, आप बहुत सारी वेबसाइट विजिट करते हो तो उसमें कुकीज बोलता है, तो कुछ कुकीज तो एसेंशियल कुकीज होती है, मतलब उस वेबसाइट की फंक्शनैलिटी के लिए जो जरूरी है वो एसेंशियल कुकीज है। पर कुछ कुकीज इस वेबसाइट जानबूझ के, कई बार जो बोलते हैं ना पायरेटेड वेबसाइट्स होती हैं या फिर जो है ना बोलते हैं ना लेजिटिमेट वेबसाइट्स नहीं होती, इलीगल वेबसाइट्स होती है, वो क्या करती है जानबूझ के आपके है ना ब्राउजर में ट्रैकिंग कुकीज को इंस्टॉल कर देती है, ठीक है। इसलिए कई बार आपको कभी परमिशन दे के नहीं रखनी चाहिए अपने ब्राउजर को कि वो कुकीज ऑटोमेटिकली विदाउट परमिशन इंस्टॉल कर ले। वो क्या करेंगे ये ट्रैकिंग कुकीज, आप कौन कौन सी साइट विजिट कर रहे हो, आप कौन कौन से प्रोडक्ट देख रहे हो, है ना, ये सारा डिटेल्स वो ट्रैकिंग कुकीज उठा के इन वेबसाइट्स को दे देती है। तो क्या है, एड को कस्टमाइजेशन करना, ये सब करने के लिए यही ट्रैकिंग कुकीज होती है। तो हर बार जरूरी नहीं है, जैसे गूगल की लेजिटिमेट कुकी होती है या फेसबुक में पिक्सल यूज करते हैं हम लोग, तो वो लेजिटिमेट कुकीज होती हैं, पर जो इलीगली ये काम करें तो वो है ना Spyware में इंक्लूड होता है। तो Spyware एक बहुत छोटा सा टॉपिक है। Spyware के साथ ही साथ आप एक और चीज पढ़ते हो, वो है आपका Adware. ओके, Adware क्या होता है इसकी मैं, so adware it is a software that displays unwanted popup adverts which can appear on your computer और मोबाइल डिवाइस। देखो, जब पहले के इनिशियल टाइम पे अगर आप ब्राउजर्स और मोबाइल को देखते हो, अब तो Adware बहुत कम हो गए क्योंकि इंस्टॉल ही नहीं करने देता हो, है ना, कोई भी मोबाइल डिवाइस या कंप्यूटर को। बट इनिशियल टाइम पे क्या होता था, आपके मोबाइल में आप कोई भी एप्लीकेशन यूज कर रहे हो, भले ही वो सिस्टम सॉफ्टवेयर क्यों ना हो, आपको बहुत सारे पॉपअप्स नजर आते थे, बहुत सारे एड्स नजर आते थे, ठीक है। तो वो क्यों होता था, क्योंकि आपके में अनइंटेंशनली आप कहीं से Adware डाउनलोड कर लेते थे। कोई एप्लीकेशन आपने अगर मान लो प्ले स्टोर से नहीं कहीं और से डाउनलोड किया तो उसके साथ Adware अटैच होके आ रहा है। ये क्या करेगा, जो एडवर्टीजमेंट गूगल या ये सब अप्रूव नहीं करते, वैसे इलीगल एडवर्टीजमेंट्स को ये पॉपअप कराते रहता है। क्यों पॉपअप कराता है, जिससे आप गलती से उस एडवर्टीजमेंट पे क्लिक करो और उससे इनको फायदा होता है। जैसे मान लेते हैं कोई वेबसाइट है, उनने Adware बनाने वाली किसी डेवलपर को पैसे दिए, तो इनको कैसे फायदा होगा, what are advantages from Adware. ये हमारे लिए नहीं है, ये किसके लिए एडवांटेजेस है, ये एडवांटेजेस हैकर के एडवांटेजेस बता रही हूँ। ये यूजर को एडवांटेज कुछ नहीं होता, यूजर का तो एक टाइप से बोलते हैं ना रैम भी खा रहा है Adware, और कहीं ना कहीं है ना आपको गलती से ये ऐसी चीजें इंस्टॉल करा देगा जो गलत है, लाइक बोलते हैं ना मैलिशियस सॉफ्टवेयर को भी इंस्टॉल करा सकता है Adware, ठीक। तो Adware में बट हैकर का क्या एडवांटेज होता है, इन्हें पैसे मिलते हैं, it brings money, money using concept of तीन चीजों का, पीपीसी, पे पर क्लिक। जब भी आपने किसी एड पे क्लिक करते हो ना तो पैसा आ जाता है, जो एड चला रहा होता है ना आपका, उसको एक पैसा जाता है, तो पीपीसी हो गया। फिर हो गया आपका पीपीवी, पे पर वैल्यू। अगर आपने मान लो उस एड पे गए, आपने वो प्रोडक्ट खरीद लिया तो पे पर वैल्यू हो गया, ठीक है। पीपीआई, पे पर इंस्टॉल, भाई कोई ऐप का अगर एड आ जाता है, कई बार आपने देखा होगा गेम सॉफ्टवेयर इन सब का एड आ जाता है बीच में, आपको भी, भी है ना कोई भी ऐप चला रहे होते हो फ्री वर्जन, तो आपको कई सारे इंस्टॉल करने के लिए वो प्रवोक करता है कि इसे इंस्टॉल कर लो, इस गेम को, आए वे नहीं करके कभी बहुत चल रहा था, तो ऐसे करके गेम्स का इंस्टॉलेशन आता है। तो अगर आपने इंस्टॉल कर लिया तो इन्हें पैसे मिलते हैं इस ऐड चलाने के, तो ये इस तरीके से ये लोग Adware जो बनाते थे वो पैसा कमाया करते थे। अब यहाँ पे मैंने एक एग्जांपल भी दिया, मान लो इसने एक बंदे ने ब्राउजर खोल रखा है, पर आपको दिख रहा है यहाँ पे एक पॉपअप, दो पॉपअप, तीन पॉपअप, चार, पांच, छह, सात, आठ, नौ, नौ पॉपअप खुल रखे हैं। ये पॉपअप कहाँ से आ रहा है? ये Adware जनरेट कर रहा है पॉपअप, ब्राउजर के नहीं है ये, या जो साइट विजिट किए उसके नहीं है ये पॉपअप्स, ये सारे पॉपअप्स Adware ने जनरेट किए। तो Adware spyware में ही कई बार बोलते हैं ना एक चीज इंक्लूड हो जाती है, Adware एक अलग से टॉपिक नहीं होता, बट आप Adware को एक्सप्लेन कर सकते हो अगर आप spyware का पूरा एक्सप्लेनेशन दे रहे हो, ठीक है, क्योंकि Adware can be use to install a spyware, it can be used to install any malicious software. तुमने गलती से ऐड पे क्लिक कर लिया, कुछ इंस्टॉल हो गया तुम्हारे में, तो कुछ भी है ना तुम इंस्टॉल कर सा, करा सकते हो Adware से। तो it can be use to install a spyware. तो इसलिए spyware का जब टॉपिक पढ़ाते हैं तो Adware भी पढ़ते हैं उसमें हम लोग। That's it from my side, subscribe for more.